Hello students, welcome back my YouTube channel drawing 78। बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे अर्धवृत्त में कमल के पुष्प, उसकी कलियों और पत्तियों पर आधारित आलेखन बनाना। आलेखन में हम लोग मछली के एक अलंकारिक आकृति को भी समायोजित करेंगे। हमारे द्वारा खींचे गए अर्धवृत्त का व्यास है 18 सेंटीमीटर, अर्थात इसकी त्रिज्या है 9 सेंटीमीटर। तो आइए आलेखन बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग मछली की आकृति को ही बनाएंगे। इस प्रकार यह बाहर वाली रेखा हो गई मछली की। अब अंदर वाली रेखा खींचेंगे। पहले तो यह तेजी से चौड़ी होती है, उसके बाद धीरे-धीरे पतली होती जाती है। यहाँ से आगे तक इसकी चौड़ाई पुनः बढ़ाते जाते हैं। अब देखिए फुल चौड़ी हो चुकी है। अब इसको धीरे-धीरे हम लोग पतली करेंगे। यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा पतली है। अब देखिए धीरे-धीरे चौड़ी भी होगी। इस प्रकार ये मछली की पूंछ हो जाएगी। यहाँ पर इसका मुंह बनाएंगे। और ये इसकी आंख हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर कमल का पुष्प बनाते हैं। उसके लिए पहले तो हम टहनी बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर पुष्प कैसे बना रहे हैं। ये उस साइड की पंखुड़ियां हैं जिनका कि केवल थोड़ा-थोड़ा हिस्सा हमें दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार देखिए बच्चों, कमल का फूल बनकर तैयार हो जाता है। अब हम लोग इसकी पत्तियां बनाएंगे। देखिए यहाँ पर पर्याप्त जगह है, एक पत्ती तो यहाँ पर बन जाएगी। देखिए यहाँ से पत्ती निकली हुई है। ऐसे ही इसका दूसरा किनारा भी बना लेते हैं। अब आइए हम लोग टहनी बनाते हैं जिसमें कि आगे कली लगेगी।
ध्यान रखते हैं टहनी कहीं पर मोटी कहीं पर पतली ना होने पाए। यहाँ देखिए पर्याप्त जगह है, यहाँ पर हम एक पत्ती भी बना सकते हैं। देखिए इसी पुष्प के पीछे से एक टहनी और निकलती है जिसमें कि एक पत्ती और लगी हुई है। जहाँ पर जैसी जगह होती है हम वहाँ पर वैसी ही पत्ती बना लेते हैं। यहाँ पर देखिए जगह ज़्यादा है तो हम पत्ती लंबी सी बना लेते हैं। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर हम एक कली बनाएंगे। इसी टहनी को हम थोड़ा सा आगे बढ़ा रहे हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, आलेखन में तीन पत्तियां और एक कली बन गई है जो कि पर्याप्त है। अब इन खाली स्थानों को देखिए हम कैसे भरते हैं। पहले तो इस कोने तक देखिए एक डिजाइन बना देते हैं। यहाँ पर देखिए ज़्यादा जगह बाकी पड़ी हुई है, इसको हमने भर दिया। ऐसे ही इस स्थान पर भी कुछ बना दिया जाता है। देखिए इस स्थान को भरने के लिए हम लोग मछली के पंख बना देते हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, अर्धवृत्त में आलेखन बनकर तैयार हो जाता है। ये जो मछली के शरीर पर हम डिजाइन बना रहे हैं, इसको आप डायरेक्ट कलर करते समय भी बना सकते हैं। बच्चों, कमल के आलेखन को कलर करने का एक वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूं। आप कलर करने का तरीका सीखना चाहते हैं तो उसको देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यदि आपको हमारा आलेखन पसंद आया है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों में शेयर भी अवश्य करें।
इस आलेखन को इंटरमीडिएट के बच्चे भी बना सकते हैं। यदि इंटर में वृत्त में आलेखन बनाने को आ रहा है तो आप पहले तो वृत्त बनाएंगे, उसके फिर बीच से दो भाग करेंगे, आधे हिस्से में इस आलेखन को बना लेंगे और दोबारा फिर उसको ट्रेसिंग पेपर से छाप देंगे। इस प्रकार वृत्त में आलेखन बनकर तैयार हो जाएगा। क्योंकि इंटरमीडिएट में आलेखन कम से कम दो आवृत्तियों में बनाना अनिवार्य होता है। अक्सर बच्चे कमेंट के माध्यम से पूछते हैं कि सर आप कलर कौन सा यूज करते हैं, तो मैं बता देना चाहता हूं कि अब तक जितने भी आलेखन मैंने कलर किए हैं उसमें मैंने पोस्टर कलर का प्रयोग किया है। ये भी जल रंगों का ही एक प्रकार होते हैं जो कि अपारदर्शी और चमकदार होते हैं। हमारे पास कैमल पोस्टर कलर का बॉक्स है। इसमें छह प्रकार के रंगों की शीशियां हैं, लाल, हरा, पीला, नीला, काला और सफ़ेद। इन्हीं रंगों को भिन्न भिन्न मात्रा में मिलाकर सभी रंग तैयार हो जाते हैं।